मैं सबस्धेशा जी कराया के तो लोग लोग आद भी कोई आया को सबस्धेशा में कराया प्रुजवास के ऐस अभास पर्दिशा करके वो इसन्सों का सबस्दों ठाथ नीशे जाएकर चुन जाता है वो धौकरत आके रुगाए कहते हैं जो कहलाता ना कि बाद के सही जी और प्रेश करते हैं आखत की आवाल होती है मातर ये शुदा के देशो जो आखल में है मातरी में जो आखत की देशो मैं दिन्द्या लगरवाल एड़ुकेट निवाश ये बेहुन नगार स्वेरी राम तीर्थ स्कूल के अंदर इंटर कॉलेज में एक सिंद्धावत कथा काईजिन किया गया है ये कथा पांस तारिक से सुरू हुई है और आज का छटबा देना है कल जो है यहाँ पर गोर्धन मारास की पूजा हुई थी आज जो है रास दिला और नफ़ान किष्ण के तराम लिलाएं और साथ में जो है अपने कंसबद और अब जो है राम भुपनी का किष्णिया बिभाव होगा और कल सुदामा चेसरी कथा काई जाएगी और कल जो है ब्यास जी बिजाई जी होगी सम्मान होगा अभी हमारे कल हमारे कारकरम में से देविन सास्तिर जी संधिया गुपता जी और पीजी चुद्रवेदी इबास्त बिजी साब आये थे इनोंने प्यास जी का सम्मान किया और जो है यह चित्र जी चित्र लगे हैं में सम्मय राम राम लाम लिखा हुगा है इसकी प्रसंसागी और हमारे राम कारण जी जी जिसके मुखाय जेक हैं जो ने गीता लिखी है जो चपाई बद्द है उसमें अठारे अध्याए हैं 16 सार लगे हैं इसमने चाहा इसका इस साल जो परत्तकासिन करेंगे और आगली बाव कताम में इसका मुखापन करेंगे यह कथा कलता चलेगी और परसुं मंदरा होगा से भी लोग जो है, कल की कथा में और आज मंद्नारे में आमत्रत हने धन्यवाद। कथागा आयोजन पांच तारीक से किया जा रहा है जिसमें आचारे वाल सुख सरत कस्ट जी महाराज द्वारा श्री मद्वागवा कथागा स्रोता यहां पर वैट कर बड़े आनंद के साथ श्रवन कर रहे हैं और धर्म लाव उठा रहे हैं इस पूरे आयोजन में श्रीमान रामधरबार गुवरेले जी और उनका समस्थ परवार और समस्थ विद्याले परवार पूरी तरह से सभी यहां पर ववस्तान समाल रहा है, सभी बिवब ने करने वासी यहां पर सयोग कर रहा है। आज इसमें यहां पर कलो चड़ां किया रहा है और गोवर्दन भूजा कलो ती और गोवर्दन गुजा कलों फी और गोवर्दन विवाज